नमस्कार दोस्तों मेरा आमेद असर्प्रधान राब देखना सुरू कर चुके है छोड़ना कुर लाइब तो चलिए देखते हैं आज जारकण राज्य की प्रमुक बड़ी खबरे फटाफट जेपी नड़ा ने हिमन सरकार पर हमला बोला कहा जारकण कठन के बाद मौजुदा सरकार की कामकाल सबसे खराब दोहजार चोबिस लोकसबा चुनाओ को देखते वे बीजेपी जनसंपर का भ्यान में जुट गई है इसके तहट आज भारत जन्ता पार्टी के राष्ट अध्यक जेपी नड़ा गुरुवार को जारकण पहुंचे जहां उन्होंने गिरिडी में जनसभा को संबोधित किया उन्होंने अपनी संबोधन की सुरवाद भारत माता की जय और जय जोहार के साथ की इसके बाद उन्होंने भगवान बिर्सा मुंडा और जैनियों के पवित्र इस्तल पारसनात को नमन किया इस दोरान जेपी नड़ा ने परदेश की हिमन सरकार पर जमकर हमला बोला उन्होंने कहा कि वरतमान सरकार के कामकाज का लेखा जोखा देखे तो हिमन सरकार का ये कारेकाल परदेश गठन के बाद सबसे खराब है राज्य में महिला और बहन के साथ बलातकार की घटनाई बढ़ती जा रही है राइचे में लब जिहाद की घटनाई भी तेजी से बढ़ रही है वरतमान सरकार प्रदेश को प्रकास से अंधेरा की और ले जा रही है जेपी निल्टा ने मौझुदा जारकन सरकार को घोटाले की सरकार बताया है उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी जमीन घोटाला जारकन में हुआ है आज जहां देश में गैर भाजपा सरकार है वहाँ पर सराप का घोटाला होता है इसके अलावा भाजपा अध्यक्ष नि कहा कि जारकन मुक्ती मोच्चा और कॉंग्रेस की सरकार बांगलादेश घुस पेठियों को बढ़ावा दे रही है संथाल परगना में आदिवासी महिलाओं का सोशन हिमन सरकार की संक्षण में हो रहा है रामगर्ण में करोडों की लागत से बनी सरकारी 122 उपकेंद्र बधाल गामिन इलाज के लिए दरदर भटक रहे है मांडू प्रखंड में सरकारी चिकेतिसा वेवस्ता की स्तितिक काफी लाचार है प्रखंड के सुदूर गामिन शेत्र के लोग इलाज के लिए जोला चाप चिकेतिसो या प्राइवेट अस्पतालों पर निर्भर है वैसे सरकार द्वारा रामगार जिले के मांडू प्रखंड में समुदाईक स्वाइस्ति केंद्र मांडू अंदर्गत 13 स्वाइस्ति उपकेंद्र संचालित है प्रतेइक उपकेंद्र में दो-दो एनम की पद भी स्रिजित है परंतु लाचार वेवस्ता के कारण लोगों को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है अधिकतर उपकेंद्रों में नियमित एनम की नहीं आने से स्वाइस्ति उपकेंद्र नियमित नहीं खुलते हैं वैसे किसी भी फॉयस्टेप केंद्र में चिक्टिसों की पदास्तापना नहीं की गई है चत्रा में दो तसकर गिरफतार 85 किलो 700 ग्राम डोडा समेट तीन बाईक जब्द चत्रा जिले के कुंदा पुलिस ने चिलोई मोड के पास से 50 किलो 700 ग्राम डोडा के साथ दो तसकर को गिरफतार किया है गिरफता तसकरों में जोरी वसिस नगर थाना चेतर के तिलया गाउ निवासी प्रकास कुमार यादव वचत्रा सदर थाना चेतर के दुधेरी गाउ निवासी कुलू यादव उर्फकारू यादव सामिल है तसकरों के पास से डोडा के अलावा तीन बाइक जब्द किया गया है ये जानकारी SDP असोग कुमार पियदसी ने अपने कारले के अक्ष में प्रेस कॉन्फरेंस कर दी है देवघर के नगर निगम छेतर में सराव विक्री पर रोक स्रावणी मेला के दोरान होगी पावन दी राज के असरवडी मेला 2023 के दोरान स्रधालों की सुविधा को लेकर SDO दीपंकर चौधरी की अधिचिता में सूशना भवन के सभागर में होटल वो धरमसाला संचालों के साथ बैठक की बैठक के दोरान उन्होंने होटल धरमसालाओं के संचालकों को मेले के दोरान अपने प्रदिस्टानों में सफाई की विवस्ता और CCTV कैमरा दुरुस रखने होटल के रेट चार्ट का प्रदिस्ट करने और होटल में फुट सेफटी से जुड़े सभी मानकों के अनुपालन का रुदेश दिया S.D.O. ने पहचान पत्र निर्गत करने पार्किंग से जुड़ी विवस्ता को बहतर करने होटल की सामने पार्किंग कराने ये जाम की समिश्य उत्पन होने पर कड़ी कारवाई करने और होटल में ठहरने वाले सभी लोगों की डिटेल्स और आइडी सही तरीके से रेजिटर में आंकित करने की बात कही उन्हेने स्रावणी मेला के दोरान नगर निगम छेतर में सराब विक्री पर प्रतिबंद लगाने होटेल में सराब की विक्री बंद रखने का सक्त निर्देश दिया मास सुिसाइड मामले में 7 साल बाद सरकार परिवार की बहू को राची पुलिस ने कोलकाता से किया गिरफतार राजधानी राची साल 2016 के आक्टुबर महिने में काप उठी थी मामला था एक ही परिवार के 6 लोगों की आत्महित्या का सेना से रिटाय डॉक्टर सुकानतो सरकार और उनके घर के 5 सदिश्चों ने बहू से प्रतारिद होकर मौत को गली लगा लिया था इस मामले में राची पुलिस ने कोलकाता से घर की बहू मधुमिता सरकार को कोलकाता से ग्रफतार कर लिया है हलाकि ये गिराफतारी घटना के करीब 7 साल बाद हुई है सदर्थाना छेतर इस्तित रिवर्सा अपार्टमेंट के फ्लैट नमर 1002 में 9 अक्टूबर 2016 को आर्मी में डॉक्टर रह सुकांतो सरकार और उनके घर के 5 सदिश्यों ने आत्महता कर ली घटना के बाद संसनी फैल गई डॉक्टर सुकांतो सरकार की पत्नी अंजली सरकार, बेटे सुमीत सरकार, सुमीत की बेटी समीता सरकार, पार्थिव सरकार की पत्नी मोमिता सरकार और मोमिता की बेटी समीता सरकार के सव एक ही कमरे से बरामत किया गया था जबकि खुद डॉक्टर सुकांतो सरकार घायल अवस्ता में कमरे में पाए गये थे जिनकी इलाज के तोरान मौत हो गई थी बता दे कि डॉक्टर सुकांतो सरकार नहीं परिवार के पांच सदिश्यों को इंजेक्शन देकर मार डाला था और फिर खुद भी आत्महिता कर ली थी जाज के दोरान पुलिस को कमरे से कई पुर्जे भी मिले थे जिससे इन सभी मृत की मौत की वज़ा थोड़ी बहुत इसपश्ट होती नजर आ रही थी खबरों की माने तो आरोपी मधुमिता ने अपने सस्राल वालों के खिलाब तहिच प्रताणा से जुड़े कई मामले धर्श करा चुकी थी इन आरोपी की वज़े से पुरा परिवार परैसान था कुछ एंजियों के माध्यम से भी मधुमिता हमेशा दबाब बनाये रखती थी इस कारण पुरा परिवार मानसिक दबाब में था भोला पांडे गिरों के चार अपरादी राची से गिरफतार बड़ी घट्टा को अंचाम देने की बना रहते साजिस ATS की टीम ने बर्यातू लालू खटाल रोड इस्तित होटेल डिन ग्रैंड में चापे मारी कर भोला पांडे गिरों से चुड़े चार अपरादियों को गिरफतार कर लिया है गिरफतार अफरादियों में पश्चिम बंगाल के नियमादपूर निवासी सुदीर कुमार उफटपू, सिखदरी के हिसातु निवासी सुबोद कुमार साहू, नामकुम के लोडी निवासी टिंकु सिंग और नामकुम के सदाबाहर चौक कारिनगर निवासी पुलिस ने आलोपियों के पास से एक 9mm की पिस्टल, दो मैगजीन, 2100 रुपो के अलावा 9 मोबाइल फोन और 49,000 रुपया ब्रामत किया है। राज्य कुमार मिस्रा यहों जस्टिस आनन सेन की खंटपीट ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से मामले की सुनवाई के तोरान प्राथियों राज्य सरकार का पक्ष सुना। बता दे कि पूरे राज्य में दो दिनों के अंदर यानि 20 से और 21 जून को बजरेपाद से कुल 27 लोगों की मौत हो चुकी है। दरसल मंगलवार को राज्य के अलग-अलग हिसों में हुई बजरेपाद की घटना में 16 लोगों की मौत हो गई तो वुद्वार को इगारल लोगों की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल भी हुए है। जारखन में न्यूकती पत्र वित्रन समहारो 2550 युवाओं को मिली नौकरी। भीत्य चित्र के माध्यम से खोटा भासा को सरक्षित करने में लगे हैं गीतकार विनेतिवारी। आज की बुलेटिन समाप जारखन की पलपल की खबरों के लिए चैलेंज से जुड़ने ये धन्यवाद जुहार। पुलेटिन वरेटिन शुड़ने नौकरीज टुपरी। आज की बुछ पक्राखन की खबरों की खबरों की खबरों में लूत्र की खबरों की जुपर्दित